हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का DISHA CLASSES ONLINE YouTube channel पर। आज हम देखेंगे पंचायती राज का आईएमपी जो आर्टिकल है दो से दो ओ तक, सभी की ऐसी ट्रिक बताऊंगा आप कभी भी नहीं भूलोगे। आपकी पटवारी की एग्जाम हो या कोई भी आप पीएससी की एग्जाम देते हो, सभी में आर्टिकल संबंधित क्वेश्चन जरूर पूछते हैं। और मैं यहाँ पर बहुत अच्छी सारी ट्रिक बताने वाला हूँ जो कि आपको पूरी तरीके से क्लियर होगी। आपको आपने थंबनेल में भी देख लिया होगा, एक बार पूरा वीडियो जरूर देखें और काफ़ी सारे यहाँ से फैक्ट इकट्ठे करके ले जाएं। चलिए शुरू करते हैं। पंचायती राज आईएमपी आर्टिकल जो है, सबसे पहले याद रखना है आपको दो हज़ार दो सौ तिरालीस आर्टिकल से दो सौ तिरालीस ओ तक हैं, टू फोर थ्री से टू फोर थ्री ओ तक। इसमें याद रखना है, यहाँ पर बहुत सारी जगह बताया गया है टू फोर थ्री ए से, ए से नहीं है, टू फोर थ्री से शुरू है और ओ तक है। टोटल याद रखना है सोलह आर्टिकल है। पहली चीज देखिए, यहाँ पर इन दोनों के लिए हमने ट्रिक नहीं बनाई है, लेकिन इससे आगे की सभी चीज़ें बी से लेकर ओ तक मैंने पूरी ट्रिक बना रखी है। इन दोनों के लिए इसलिए नहीं बना रखी है क्योंकि ये तो वैसे भी आपको पता है, सबसे पहला जब भी आर्टिकल होता है किसी भी चीज़ का, उसमें हमेशा परिभाषाएं दी होती है। और आप सभी को पता है ग्राम सभा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट करता है पंचायती राज में। तो यहाँ से एक चीज़ ये भी क्लियर हो जाएगी सबसे इंपॉर्टेंट कौन होता है, ग्राम पंचायत से भी इंपॉर्टेंट होती है ग्राम सभा, इसके द्वारा ही सब चीज़ें चली जाती है। तो ब-, काफ़ी सारी डिटेल अपन बाद में पढ़ेंगे कभी, आज मैं इन आर्टिकल की ट्रिक बता देता हूँ आपको। दो सौ तिरालीस ए में आपका ग्राम सभा है। अब देखिए यहाँ से अपनी ट्रिक शुरू होती है। दो सौ तिरालीस बी, बी में हमारे पास है पंचायतों का गठन। देखिए यहाँ पर आपको कैसे याद रखना है, गठन से आपको याद आ जाएगा गांठ, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख भी पाते हो, देखिए बी में इस तरीके से गांठ लग रही है कुछ, देखिए गांठ लग रही है यहाँ पर, तो गठन से आपको याद आ जाएगा गांठ। सिंपल सी बात है, एक बार अपने दिमाग में आपके फिट हो गया, अब आप कभी नहीं भूलोगे। जब भी पंचायतों का गठन आएगा आपके दिमाग में आ जाएगा गांठ, और गांठ बी में ही लगी हुई है और किसी में भी नहीं लगी हुई है। चलिए आगे देखते हैं। सी, पंचायतों की संरचना, नाम से पता चल रहा है सी, सी से संरचना, सी, सी को अपन बोलने में इस तरीके से बोल लिखते हैं, सी, सी से संरचना, ठीक है। आपसे जब भी पूछेगा संरचना, संरचना से सी या सी से संरचना, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। डी बहुत मजेदार है, देखिए डी आप सभी को पता है, डी कौन से, कौन से नंबर का अक्षर है डी। देखिए ए बी सी डी चौथे अक्षर का है। आप अगर रीजनिंग भी पढ़ते हो तो ये कौन से नंबर पर आता है, चौथे। और आरक्षण में भी आपको कितने शब्द दिख रहे हैं, चार। मैंने खुद ने इसको ट्राई किया है, मेरे कभी भी इन, अ, अनुच्छेद से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं हुआ, इसलिए इस पर पूरा विश्वास रखें और एक बार इसको पूरा देख लीजिए और डबल आप वीडियो देखेंगे आपको खुद को पता चल जाएगा। और एक बार बिना देखा देखा आप कॉपी में लिखिए, सभी आपके, अ, आर्टिकल क्लियर हो जाएंगे। डी, डी कौन से नंबर पर आता है, चौथे नंबर पर आता है। और चार नंबर का आरक्षण अच्छी तरीके से दिमाग में रख लीजिएगा, ओके। आरक्षण आप सभी को पता है पचास परसेंट अभी महिलाओं के लिए है, एमपी बिहार इनमें, इन राज्यों में है, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। कार्यकाल हमारे पास कार्यकाल संबंधी है, ये आपसे पूछेगा दो सौ तिरालीस ई में क्या है, आप बस सिंपल सी बात रखना, ई कितने वर्ष के लिए, ई कौन से नंबर पर आता है। देखिए अभी अपन ने देखा ए बी सी डी, और ई कौन से नंबर पर आता है, पांच। और आप सभी को पता है पंचायतों का कार्यकाल कितना होता है, पाँच वर्ष होता है। तो ई से आपके दिमाग में आएगा कि भाई कौन सा अक्षर है, पांचवा है, और कार्यकाल होता है पाँच नंबर का, तो इसलिए हमारे पास कार्यकाल हो जाएगा पाँच। ओके, बहुत अच्छे से अपने को करना है। नेक्स्ट एफ वाला है, तो एफ वाले को मैंने लिखा है, एफ से याद रखना फालतू। फालतू मतलब यहाँ पर हमारे से पूछा गया निहरता है, जैसे इक्कीस वर्ष का होना चाहिए सरपंच, तो ये सब सभी को पता है, इसमें कोई भारी काम नहीं है, ठीक है। तो इसलिए एफ से आपको याद रख लेना फालतू चीज़ है, इससे कोई मतलब नहीं है, और वैसे बहुत ही कम पूछता है ये। ओके, तो फिर भी आप याद रख सकते हैं निहरता है। फिर आगे देखिए, सब मज़ेदार है। देखिए जी, देखिए अपन जी किसके लगाते हैं, जी किसके लगाते हैं, कोई भी शक्तिशाली आदमी होगा, जैसे मोदी जी, हम लिखते हैं ना मोदी जी, जी लगाते हैं, बोलने में भी आता है जी, तो जो भी शक्तिशाली चीज होगा उसके लगेगा जी। आपको अब क्लियर हो गया, दिमाग में बैठ जाएगा। टू फोर थ्री जी जब भी पूछेगा, जी का मतलब होता है जी किसके लगाते हैं, शक्ति है, तो पंचायतों की शक्तियों के बारे में टू फोर थ्री जी के दो सौ तिरालीस जी में दिया गया। आगे बढ़ते हैं, आ, एच, एच का मतलब देखिए मैं यहाँ से इस तरीके से याद रखता हूँ, जैसे जी में उसके पास शक्ति आई और शक्ति आते ही उसने क्या लगा दिया, कर लगा दिया। मोदी जी ने भी लगा दिया था ना, जीएसटी लगा दिया था, जैसे बहुत सारे कर लगा रखे, तो जैसे ही शक्ति आई कर लगा दिया। तो आपके पास में आएगा एच, यार एच कैसे आ रहा, तो एच को देखना, जी से शक्ति थी, शक्ति आते ही कर लगा दिया, एफ जी एच, ठीक है। तो एक तो यहाँ से इस तरीके से याद हो जाएगा। एक आपको याद रखना है एच फॉर हैंगिंग, हैंगिंग है टांगना या लगाना, ठीक है। तो टांगने के लिए अपन कर, कर हो गया हमारे पास, कर लगा दिया। ओके, तो यहाँ से अपने पास याद रह जाएगा। वैसे ये बहुत कम इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है उनका तो मैंने पूरे अच्छे तरीके से बताया। ओके, कौन कौन से इंपॉर्टेंट है लास्ट में एक बार और बता दूंगा, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास देखिए आई, बहुत मज़ेदार है ये, काफ़ी सारी बार पूछा गया, बहुत आई एम पी, इसको अच्छी तरीके से देख लेना। देखिए दो सौ तिरालीस आई, आई से हमें याद रखना है इनकम, बस हो गया आपका काम क्लियर। आई से याद रखना है इनकम, और इनकम मतलब वित्त, आप सभी को पता है, इंग्लिश थोड़ी सी आनी चाहिए इतनी सी तो। आई का मतलब होता है इनकम, और आपके संबंध में जब भी पूछे पंचायतों के संबंध में वित्त आयोग, मेरे खुद के टेस्ट में आया हुआ है दो तीन बार, तो वित्त के लिए हमेशा याद रखना आई। और देखिए साथ साथ नगरीय निकाय का भी याद रखा देता हूँ, मैंने इसको ऐसे याद किया, देखिए बोलने में भी अच्छा लगता है, I and Y, I and Y, I and Y, I हो जाएगा हमारे पास पंचायतों संबंधित, और वाई हो जाएगा हमारा नगरीय निकाय संबंधित, आई एंड वाई। ओके, वित्त संबंधी ये ट्रिक आपको बहुत काम देगी साथियों, इसको ज़रूर शेयर भी करें और लाइक ज़रूर करें। ओके, और अगर अच्छा लग रहा हो तो इस पूरा वीडियो देखिए और एक बार डबल देख लीजिएगा, आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। मैंने स्पेशली आपके लिए बनाया है। जैसे हमारे पास अगला आया two four three J, J for जांच, जे से जांच, जे से जांच। समपरीक्षा अगर एग्जाम में आ जाए तो आपको समपरीक्षा को ऐसे याद रखना है, जांच। आपसे पूछा जाएगा पंचायतों में जो संपरीक्षा है बहुत कम चांसेस है इन्हें, इनके आने के। वैसे जो इनकम है, निर्वाचन आयोग है, शक्तियां हैं, आरक्षण है, ग्राम सभा है, ये ज़्यादा पूछता है, लेकिन फिर भी अपन इनको भी करते हैं। टू फोर थ्री जे, जे से याद रखना है जांच, जांच नहीं आए संपरीक्षा आ जाए, संपरीक्षा आपकी परीक्षा होती है, जांच ही होती है।
तो ओके, जे से हमारे पास रह जाएगा जांच। के भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, के भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों काफ़ी सारी बार पूछे गए हैं। तो के से याद रखना नॉलेज, के से नॉलेज, के से नॉलेज, के से नॉलेज की स्पेलिंग में क्या आता है ना, साइलेंट रहता है। के से नॉलेज, नॉलेज किसके पास रहेगा, निर्वाचन आयोग के पास। आपको पता है नया से निर्वाचन आयोग भी याद रख सकते हैं। पंचायतों के चुनाव कौन कराता है, राज्य निर्वाचन आयोग कराता है, ये आपको पता होना चाहिए। और जिसके पास नॉलेज होगा वही चुनाव करवा पाएगा, हर कोई नहीं करवा पाएगा। ओके, चलिए बिना समय व्यतीत के आगे बढ़ते हैं, बस लास्ट के तीन चार हो रहे हैं। L two four three L, L का मतलब होता है संघ राज्य क्षेत्रों पर लागू। एल का मतलब होता है संघ राज्य क्षेत्रों पर लागू, याद रखना लागू, एल से लागू। देखिए ये संघ राज्य क्षेत्रों पर लागू हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ये दोनों ही चीज़ें बताई गई है, ठीक है। इसमें संघ अपने आप में डिपेंड करेगा। जैसे अगर हम देखते हैं दिल्ली में इनमें लागू है, लेकिन इनमें कुछ द्विस्तरीय और इस तरीके के पंचायती राज, इतना डिटेल में नहीं जाऊँगा। अगर आपको डिटेल चाहिए तो ज़रूर कमेंट में यस लिखें और एक बार ज़रूर कमेंट करें, जिसमें मैं आपको इन सब की डिटेल भी बता सकता हूँ। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। एम, एम से तो नाम से पता चला, एम का मतलब मना करना है। मना करने का अर्थ है कतिपय क्षेत्रों पर लागू न होना। कतिपय क्षेत्र यहाँ पर मैं आपको स्पेशली तीन बता देता हूँ, फिलहाल में तीन है, पहले ज़्यादा थे। नागालैंड में, ठीक है, एक हमारे पास आ जाएगा मिजोरम, और एक हमारे पास आ जाएगा नागालैंड, मिजोरम और मेघालय। इन तीनों में पंचायती राज लागू नहीं है, यहाँ पर पंचायत है ही नहीं। बहुत मज़ेदार बात है, मेरे खुद के एक बार क्वेश्चन आया, मेरा गलत हो गया था। ओके, स्पेशली वहाँ पर ऑप्शन में नागालैंड था, तो नागालैंड, मिजोरम और मेघालय में अभी लागू नहीं है। आपको बस एम से याद रखना, मना, मना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। एन, एन का मतलब है प्राचीन विधियाँ लागू रहे, मतलब नई विधियाँ नहीं, मतलब इसमें एन से याद रखना न्यू नहीं, नई विधियां नहीं लगानी। जैसे कुछ जनजातीय क्षेत्र हैं वहाँ पर प्राचीन विधियां ही संबंधित रहेगी, जैसे कि ऊपर हमारे पास दे रखा है, तो प्राचीन विधियां हैं उनको लागू रहें और उसके अनुसार पंचायती राज आप लागू रखें वहाँ पर। ओके, तो ये हमारे पास एन का मतलब होता है न्यू नहीं, ये बहुत कम इंपॉर्टेंट है नीचे वाले, लेकिन फिर भी कभी आ जाए तो आपको देख लेना है। ओ इंपॉर्टेंट है, अच्छा है। ओ का मतलब होता है न्यायपालिका हस्तक्षेप नहीं। देखो इसको इस तरीके से याद रख सकते हैं, अपन ने जैसे देखा यार कि न्यायपालिका जितनी भारी चीज का भी पंचायती जैसे छोटे क्षेत्र में भी उसका हस्तक्षेप नहीं है, मतलब एक तरीके से अपने मुंह से ओ निकल जाना चाहिए ना कि यार गजब बात है कि न्यायपालिका जैसी चीज़ का पंचायत के क्षेत्र में भी हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, तो इसलिए हमारे पास आ जाएगा ओ, और वैसे आपको याद रह जाएगा। ओके, मुझे आशा है कि आप सबने पूरी अच्छी तरीके से याद कर लिया होगा, और कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर कुछ अगला भी चाहिए मुझसे तो आप ज़रूर मुझसे पूछें। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.